ये आदमी रोड़ाना उड़कर पहुचता है ओफिस कोई शक आप रोड़ाना अपने ओफिस आने जाने के दौरान कितनी दूरी तै करते हैं एक साओ या दो साओ किमी से ज्यादा दूरी तो नहीं ही होगी लेकिन ये जनाब तो आफिस जाने के लिए रोज ही 1250 किलोमीटर की दूरी तै करते हैं जाहिर है इतनी दूरी अगर ट्रेन या कार से करेंगे तो पूरे आफिस अवर तो रास्ते में ही निकल जाएंगे फिर तभी तो ये रोज प्लेन से आफिस आते जाते हैं किसा यही नहीं खत्म हुआ है अमेरिकी शहर लोस एंजिल्स में रहने वाले कर्वोन बडिन्स की पेशे से एक मेकेनेकल इंजीनियर है और सेंट फ्रांसिसको में स्थित एक कमपनी के मालिक है दुनिया की सबसे फेमस जग्धों में से एक लॉस एंजिल्स में रहने वाला कोई भी अपना घर क्यों बदलना या छोड़ना चाहेगा लेकिन कमपनी चलानी है तो ओफिस बीजाना पड़ेगा प्रोजाना करते हैं 6 गंटे का हावाई सफर कर्ट वो उनका हाल भी यही है वो रोज अपने ऑफिस फ्लाइट से ही आते जाते हैं अपने ऑफिस के इस सफर के लिए कर्ट वो उनको रोज सुबह पांच-तिस बजे उठना होता है इसके बाद वो तयार होकर घर से 20 किलोमेटर दूर बॉब हो ब्रबैंक एरपोर्ट अपने कार से पहुंचते हैं कार को पार्क करके वो यहां से ओकलेंड की फ्लाइट पकड़ते हैं जिसमें उन्हें 90 मिनट काटने होते हैं एक प्लेन और दो कारों से पूरा होता है उनका ओफिस का सफर ओकलेंड एरपोर्ट पर उतरते ही उनका ओफिस नहीं आ जाता है यहां पहले से खड़ी अपनी दूसरी कार में बैट कर वो 32 किलोमेटर दूर अपने ओफिस तक ड्राइव करते हैं हाँ जी अब आ गया उनका ओफिस इस तरह से कर्ट वोन का ओफिस का यह डेली सफर दो कारों और एक फ्लाइट की मदद से पूरा होता है सुबह के भागगम भागवाले इस सफर के बाद कर्ट वोन करीब साड़े आठ बजे ओफिस पहुँच जाते हैं वापसी का एकसाइटिंग सफर अपने पांच दिन के ओफिस के सफर में कर्गवोन शाम को पांच बजे फ्री हो जाते हैं इसके बाद उन्हें सेंट फ्रांसिसको के ओकलेंड एरपोर्ट की ओर तेजी से गाड़ी दोडानी होती है शाम को सडकों पर हैवी ट्राफिक होता है नतीजा यह है कि वो उन्साथ 15 बजे की अपनी फ्लाइट पकड़ पाते हैं फाइनली रात को बरबैंक एरपोर्ट पर उत्तर कर फिर कार चला कर वो रात 9 बजे तक अपने घर पहुँच जाते हैं उनकी ये आपाधापी देख कर तमाम लोग कहेंगे कि इतनी भाग डावड के बाद आखिर वो अफिस में काम कैसे करते हैं लेकिन कर्ग वोन बडिन्स की अपने आफिस जाने के लिए हमेशा ही एक्साइटेड रहते हैं डेली कस्टमर होने के कारण कर्च वोन को अपने हवाई सफर में एक खास सुविधा जरूर मिलती है कि वो एरपोर्ट के सेक्योरेटी चेक से बिना गुजरे अपने प्लेन तक पहुँच जाते हैं उड़ते हवाई जहाज में दरवाजा खुल गया तो क्या होगा? रोज के खास हवाई सफर का मन्थली खर्चा है 2300 डॉलर कर्च वोन रोजाना जिस फ्लाइट से ऑफिस आते जाते हैं उसका महीने का खर्चा आता है 2300 डॉलर यानी इंडियन रुपयों में करीब 1500 रुपयों इतने खर्च में वोन एक चार्टेड प्लेन, सिंगल इंजिन टर्बो प्रोपेर प्लेन का कितना भी यूज कर सकते हैं कम्पनी के माले के लिए ये खर्चा बहुत ज्यादा नहीं कहा जाएगा लेकिन जनाब पैसों के साथ साथ कर्वोन जैसी एनर्जी होना भी आसान बात नहीं है